Maharana राज सिंह जी जब किशनगढ़ जा रहे थे बारात लेकर के, और बारात क्या थी वो तो दस पांच पंद्रह हजार की सेना लेके जा रहे थे। उन्होंने सलूम्बर के चुंडावत, रतन सिंह चुंडावत, जिनके जो बहुत युवा थे, छब्बीस सत्ताईस साल के थे, और उनकी शादी हुई थी हाड़ाओं में, हाड़ा राजपूत जो कोटा बूंदी के होते हैं, हाड़ी रानी कहलाती थी उसकी जो पत्नी थी। और बड़ा प्रसंग बहुत बहुत प्रसिद्ध है। तो उनको वो कहते हैं कि आप दिल्ली से किशनगढ़ के रास्ते को रोक दीजिए, क्योंकि ये Aurangzeb अपनी सेना भेजेगा, मेरे विवाह में, मेरे चारुमती के साथ विवाह में बाधा डालेगा, तो आप उस सेना को क्रॉस ना करने दें जब तक कि मैं दस पंद्रह दिन में विवाह की पूरी जो औपचारिकता है वो पूरी नहीं होती। तो रतन सिंह चुंडावत जो है वो निकलते हैं, अपनी पचास हजार सेना मेवाड़ की लेकर के वो निकलते हैं। और चूंकि नया नया विवाह होता है तो वे कुछ कहते हैं अपनी पत्नी को कि कुछ भेंट दे दो मुझे। फिर दो दिन बाद एक हरकारे को भेजते हैं कि नहीं कुछ और भेंट दो, कुछ और अंतरंग भेंट दो। फिर वो पड़ाव ही डाल देते हैं। जब हरकारा जाके हाड़ी रानी को कहता है कि वे तो बैठ ही गए हैं, वो आपकी स्मृति में ही खोए रहते हैं। तब एक महान त्याग वो स्त्री करती है, वो अपनी गर्दन, अपना सर काट करके एक थाली में रख देती है और उस हरकारे को कहलवा देती है कि इसकी जो लाल चुनरी है इसके ऊपर ये महा, ये जो ठाकुर रतन सिंह जी जो है वो स्वयं उतारे हैं इसको। और वो बेचारा हरकारा वो लेके जाता है। रतन सिंह वो चुनरी हटा के अपनी प्रिय रानी का सर देखते हैं कटा हुआ, सारे मोह के बंधन उनके वहां टूट जाते हैं और बड़े दुखी मन से वो आ, जाते हैं आगे। लेकिन वे अपना कर्म, अपना कर्तव्य कर्म निभाते हुए Aurangzeb की सेना को पूरी तरह से पराजित करते हैं। और खुद भी वो चूंकि निराश हो चुके थे, जीना चाहते भी नहीं थे, तो एक तरह से वो लड़ाई में फिर वो वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। ये एक प्रकरण चारुमती का पहला कांटा था जो मेवाड़ और मुगलों के बीच में, विशेष तरह राज सिंह जी और Aurangzeb के बीच में आता है।